हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
कई बार हमारी ज़िंदगी है असफलता की तरफ चलती रहती है, लेकिन लाख प्रयत्न करने के बावजूद भी हम सफल नहीं हो पाते हैं। आपकी हथेली में ऐसे कौन से योग छिपे हैं जो आपको सफलतम सोपान प्राप्त कराते हैं? आपकी ही हथेली में एक योग होता है जिसको हम कहते हैं त्रित्रिकोण योग। अगर आपकी हथेली में तीन त्रिकोण बने हैं, दोनों हाथों में अगर आप ध्यान से देखें, खासतौर से महिलाओं के लेफ्ट हैंड में और पुरुषों के सीधे हाथ में, राइट हैंड में, अगर त्रित्रिकोण बने हैं, कोई भी कोण एक खंडित ना होता हो, ये योग जब भी आपकी हथेली में विद्यमान होगा, चाहे आप 20 साल के हैं, 30 साल के हैं, 50 साल के हैं, जब भी आपकी हथेली में ये योग आएगा तो कहीं ना कहीं एक बड़ी तरक्की आपको हासिल होगी, एक बड़ा मुकाम आपको उस वक्त में प्राप्त होगा। ये तरक्की कारक योग वैसे बहुत लोगों के हाथ में होता है और बहुत के हाथ में नहीं भी होता। ऐसे ही आपकी हथेली में होते हैं थ्री क्रॉस, तीन क्रॉस आपकी हथेली में बनना, यानी कि तीन एक तरह से जिसको हम गुणा का चिन्ह कहते हैं, त्रिगुणक के निशान, तो ये भी आपको एक बड़ी तरक्की दिलाते हैं। तो ज़रूरी नहीं कि जो ग्रह आपको नेगेटिव लगते हैं वो आपको नेगेटिव ही फल दें। क्यों? उस ग्रह का बल कैसा है, उस ग्रह की डिग्री कैसी है, वह ग्रह स्वराशि का है, मित्र राशि के साथ बैठा है, वहाँ का कारक की पोजीशन क्या है, गोचर की स्थिति क्या है, महादशा की स्थिति क्या है, ये सारी चीज़ें जन्म पत्रिका में बखूबी इंसान को समझनी पड़ती हैं। उसके बाद वो किसी भी निगेटिव ग्रह से डरे, अर्थात बिल्कुल ना डरे, घबराने की आवश्यकता नहीं है। अब रही बात आपके जीवन से संकट कारकंटक ये दूर हों, एक काम कीजिएगा, दशम महाविद्या में एक महाविद्या की आप किसी पारंगत व्यक्ति से दीक्षा लें और दीक्षा लेने के उपरांत आपके जीवन में देख लेना कितना आमूलचूल परिवर्तन आपको महसूस होगा। आपके जीवन के जितने भी दुख हैं वो समस्त दुख ईश्वर की कृपा से, उस भवानी की शक्ति की कृपा से दूर हो जाएंगे। दर्शकों, एक बात हमेशा समझें, गुरु और गुरु भक्ति। कई बार हमारे मन में तरह तरह के विचार आते हैं, तरह तरह की बातें सुनते हैं, तरह तरह के ख्यालात आते हैं, लेकिन हमेशा ध्यान रखना, संसार में जिसने भगवान के नाम की डोर को पकड़ा है, मेरी बात को बहुत गहरे से समझिएगा प्लीज़। संसार में जिसने भी प्राणियों ने भगवत नाम, भगवान के नाम की डोर को पकड़ा है, वो भव सागर से पार हो जाते हैं। डूबते वही हैं जो भगवान को भगवान न मान करके खुद को खुदा कहने लगते हैं। हमेशा ध्यान रखना, जब तक आपके पास भगवान की डोर आपने बांधी हुई है, हमारे ऋषि थे, आपके मतलब हमारे, मैं इसी बात को कैलकुलेट करता हूँ, वो हमें क्या कहा करते थे? बेटे राम का नाम जपो, बेटे गायत्री मंत्र पढ़ो, बेटे शिव का मंत्र पढ़ो, कहते थे ना। और आज भी कहीं ना कहीं आप किसी भी मज़हब की बात करें, किसी भी धर्म की बात करें, जब तक व्यक्ति अपने धर्म के ऊपर अटूट विश्वास करता, चाहे वो किसी भी मज़हब से जुड़ा हो, वो मजहबी जब तक अपने मज़हब से जुड़ा रहता, उसका बाल बांका नहीं होता, कुछ नहीं होता उसको। और जब मजहबी अपने मज़हब को छोड़ देता है और वो स्वयं अपना एक मज़हब बना बैठता, तो कहीं ना कहीं इस संसार के तूफान में सफीना ऐसे व्यक्ति की डूब जाती है। इसलिए कई बार हम ऐसा सोशल मीडिया पर पढ़ते हैं, ऐसा संकट आया, वैसा संकट आया, ऐसा हमने धर्म के नाम पर यह किया, लेकिन हमें ये भी देखना चाहिए कि किस धर्म के नाम पर हम कौन से धर्म को मान रहे थे, हम किस धर्म को फॉलो कर रहे थे। तो सारी चीज़ें हैं। आप इस्लाम से जुड़े हैं, आप चिपक जाइए कुरान शरीफ से, आप सिख धर्म से जुड़े हैं, आप चिपक जाइए गुरु गोविंद साहब से, चिपक जाइए ग्रंथ साहब से। अरे जब हम अपनी मूल जड़ों से चिपक करके रहेंगे, भगवान हमें बचाते हैं, गुरु गोविंद सिंह जी हमें बचाएंगे, भगवान हमें बचाएंगे। तो कहने का मतलब मेरा दर्शकों, कोई भी धर्म हो, धर्म सब अच्छे हैं, लेकिन जब हम अपने धर्म को छोड़ देते हैं, उससे संधि विच्छेद कर लेते हैं, कहीं ना कहीं दूर चले जाते हैं अपने धर्म से, तो कहीं ना कहीं हम डूबने लगते हैं। इसलिए हमेशा अपने धर्म की डोर को हमें मजबूती से पकड़ करके रखना है, भगवान हमें पार जरूर ले जाएंगे। जी
जी, मेरा नाम रवि कुमार सिंह है, मैं छत्तीसगढ़ रायपुर से हूँ। मैं गुरु दीक्षा भी लिया हूँ। इनके बताए मार्ग पर चलने की प्रयास तो पहले से भी कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा। और मेरा लोगों से यही कहना है कि इनके बताए मार्ग पर चलें। ऐसा इसलिए कि सच के मार्ग पर चलने वाले बहुत कम लोग मिलते हैं। ये सिर्फ कहते हैं भगवान से जुड़ो और साधना करो, और भगवान से बड़ी शक्ति तो कोई नहीं है। गुरु, गुरु के बाद भगवान, गुरु माता पिता और भगवान, ये तीन चीज़ को अगर हम लोग अपना लें अपने जीवन में तो फिर नहीं लगता है कि हमें किसी की ज़रूरत पड़े। हमारे लिए तो बस अब जो भी हैं सो गुरु जी ही हैं।
फिलहाल कार्यक्रम को यहाँ पर विराम देना होगा। आपने अपना कीमती समय हमें दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
नमस्कार।
ऐसी ही बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियां जानने के लिए आप रोजाना इस कार्यक्रम से जुड़ें और sharma ji का मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं, उनसे व्यक्तिगत तौर पर मुलाकात करना चाहते हैं तो इसके लिए पर्सनल अपॉइंटमेंट ले लें। कहीं दूर दराज रहते हैं, मुलाकात नहीं कर पा रहे हैं तो कॉल अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। संस्थान से शुद्ध वैदिक जन्म पत्रिका प्राप्त करने के लिए भी आपको इन्हीं नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करना होगा, सुबह 10 से शाम 6 बजे के बीच में। चलने की दीजिए इजाजत, नमस्कार।